चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका जीमेल का आईडी पासवर्ड किसी को पता है तो आपके लिए ख़तरनाक ही साबित होगा, क्योंकि वो जब चाहे आपके मोबाइल को रीसेट कर सकता है और आपको पता भी नहीं चलेगा कि मेरा मोबाइल क्यों रीसेट हो गया। बस जैसे ही मोबाइल आपका नेट से कनेक्ट होगा और आपका मोबाइल रीसेट हो जाएगा। तो इसको कैसे आ, कोई कर सकता है, इसको आप कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। प्रिवेंट करने के लिए आपको मेरा प्रीवियस पहले वाला वीडियो जो अपलोड किए हैं उसको देखना पड़ेगा। उसमें आपको सारे सेटिंग्स ऑन करना पड़ेंगे। वो सेटिंग्स अगर आप ऑन कर लेते हैं तो कोई भी आपका मतलब अकाउंट लॉगिन करके यार आपका मोबाइल को फॉर्मेट नहीं कर सकता। लेकिन अगर आप वो अकाउंट का जितना भी ऑप्शन मैंने बताया अगर आप लॉगिन नहीं किए हैं, मतलब सेटिंग ऑन नहीं किए हैं और बाय मिस्टेक आपका पासवर्ड किसी को पता है तो अब वो आपका फ़ोन को आराम से फॉर्मेट कर सकता है। वो कैसे होता है मैं आपको करके दिखाता हूँ। फाइंड my phone में आपको सर्च करना है, गूगल के पहला ऑप्शन में आपको जाना है, ये वाला नहीं है, ये दूसरा वाला ऑप्शन में आपको जाना है। उसके बाद एक्सेप्ट करना है। उसके बाद ये रिफ्रेश लेगा। अभी मैं ऑटोमेटिक पहले से मेरा अकाउंट इसमें साइन इन है इसीलिए दिखा रहा है। अभी देखिए जैसे यहाँ रिफ्रेश लेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये डिवाइस अभी लोके, लोटेक मतलब लोकेट करेगा तो यहाँ पे आपको दिखाएगा। अभी जैसे मैं यहाँ पे प्ले साउंड दबाता हूँ, देखिए अभी मोबाइल बजेगा। अब यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे रिंग भी हो रहा है। मैं वहाँ से कर रहा हूँ और ऑनलाइन ये कहीं से भी कर सकता है। फिर यहाँ पे स्टॉप दबाएंगे तो ये स्टॉप हो जाएगा। देखिए स्टॉप हो गया। उसके बाद आपको बैक मारना है। अगर आपका आईडी और पासवर्ड किसी के पास है तो ये जो इरेज वाला ऑप्शन है इससे आपका कोई डिवाइस को रिमोटली फॉर्मेट कर सकता है और आपको पता भी नहीं चलेगा। इसलिए आपको पहले इससे पहले वाला जो वीडियो मैंने अपलोड किया है उसको आपको देख के पूरे पूरा वीडियो को देखना है, आपको पूरा सेटिंग को ऑन कर लेना है ताकि आपका मोबाइल को कोई रीसेट ना कर पाए और आपका सारा डेटा सेफ रहे। अब मान के चलिए आपका फ़ोन खो गया तो आप यहाँ से आप लोकेट कर सकते हैं, उसको साउंड प्ले कर सकते हैं, लेकिन जब तक नेट उसमें कनेक्ट रहेगा तभी। और आप चाहें तो अपना मोबाइल को लॉक भी कर सकते हैं, जिसे मैं लॉक करके दिखाता हूँ। सिक्योर डिवाइस में जाना है, यहाँ पे आपको रिकवरी ऑप्शन मतलब कुछ भी आपको मैसेज डालना है कि प्लीज़ मेरा फ़ोन दे दो ऐसे करके, तो यहाँ पे मैं हाई लिख देता हूँ फिलहाल। यहाँ पे कुछ भी आप डाल सकते हैं जो भी आपका डालना हो कि जिसने भी मेरा फ़ोन पाया आपको कुछ पैसे दे देंगे प्लीज़ लौटा दीजिए ऐसे करके। और यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर दे देना है जिससे कि वो आपको कॉन्टैक्ट करके अगर उसका मन हो तो आपका मोबाइल आपको दे पाए। उसके बाद यहाँ पे सिक्योर डिवाइस में क्लिक कर देना है।
देख सकते हैं कि मेरा मोबाइल लॉक हो गया है। अब मैं इसको अनलॉक कर लेता हूँ।
इस तरह से आपका मोबाइल कोई लॉक भी कर सकता है, उसको रिंग भी कर सकता है और जब चाहे उसको इरेज भी कर सकता है।
और आप चाहते हैं कि इस तरह से आपके मोबाइल के साथ कोई छेड़खानी ना कर पाए और उसको फॉर्मेट ना कर पाए, तो इसके लिए आपको आई बटन में दिए गए वीडियो को पूरा देखना है और उसमें जितने भी सेटिंग बताए जा रहे हैं उनको ऑन करना है। वो सेटिंग ऑन करने के बाद ये होगा कि अगर किसी को आपका आईडी और पासवर्ड पता है तब भी वो अकाउंट को लॉगिन नहीं कर पाएगा, क्योंकि जो ओटीपी आता है वो सिर्फ आपके मोबाइल में आएगा और वो इस तरह से लॉगिन नहीं कर पाएगा और फॉर्मेट नहीं कर पाएगा। और आपका अकाउंट पूरी तरीके से सेफ रहेगा और आपका डिवाइस भी सेफ रहेगा, क्योंकि जब कोई लॉगिन नहीं कर पाएगा तो ना ही कोई डेटा डिलीट कर सकता है, ना ही मोबाइल को फॉर्मेट कर सकता है।